कंस के पार्टी में नहीं जाऊंगा, बस इतना जान जाइए। गैया का चारा का व्यवस्था करते थे। कंस क्या करता था? गैया का चारा खा जाता था।
मनीष, जिस तरीके से अपनी बेबाकी के साथ अपनी बात रखते हैं आप, शायद यही वजह है कि युवाओं का समर्थन आज आपके साथ है और बड़ी संख्या में भीड़ भी जो है वो बेऊर जेल के बाहर बिना खाना खाए आपका स्वागत करने को तैयार थी, वो तस्वीरें भी हमने देखी थी। तो समर्थ समर्थक जिस तरीके से आपके साथ हैं, जिस तरीके से आपने चाहने वाले आपके साथ हैं, ऐसे में आपको नहीं लगता कि आपको भी चुनाव लड़ना चाहिए?
देखिए, पत्रकारिता एक बहुत बड़ा धर्म है और उसका कर्तव्य जो है हमें निभाना है।
हम्म।
हालांकि कभी-कभी मैं गलती कर देता हूं, मेरा जुबान फिसल जाता है, मैं हार्ड वर्ड का इस्तेमाल करता हूं, मेरे से अच्छे ढंग से आप लोग पत्रकारिता करते हैं। अगर आज मैं माइक छोड़ दिया ना, तो ये जो आ, मतलब कि बिहार को कुर्सी पे बैठ के दिमक की तरह नोच रहे हैं ना, ये जीत जाएंगे। इन्हें लगेगा कि एक पत्रकार को जो है हमने जो है हटा दिया, रास्ते से हटा दिया। तो बस इतना ही कहूंगा कि मैं माइक कभी नहीं छोड़ूंगा। माइक और मेरा साथ जो है हमेशा रहेगा और मैं माइक के सहारे जो है ऐसे ऐसे लोगों को सबक सिखाता रहूंगा।
नहीं नहीं मनीष, तो राजनेता का भी तो यही काम है, पत्रकार जिस तरीके से सवाल पूछते हैं वैसे राजनेता का भी काम सवाल पूछना भी तो है, जनता की सेवा करना भी तो है। तो आपको नहीं लगता कि अब जिस तरीके से आप बिहार के बदलाव की बात करते हैं, ऐसे में एक ऐसा राजनेता भी चाहिए बिहार को?
देखिए, मैंने इसके बारे में नहीं सोचा है। मैं कल ही जेल से बाहर निकला हूँ और इसके बारे में अभी भविष्य में क्या होगा क्या नहीं होगा वो मुझे नहीं पता है, लेकिन मुझे अभी वर्तमान में इतना जरूर पता है कि मैं माइक का साथ नहीं छोड़ूंगा और माइक मेरा साथ नहीं छोड़ेगा।
जी, लेकिन अगर पार्टी की तरफ से ऑफर आता है, किसी भी पार्टी की तरफ से, मैं पर्टिकुलर किसी पार्टी का नाम नहीं ले रही हूँ, तो क्या कुछ सोचेंगे आप, उस पर विचार करेंगे?
आ, कंस के पार्टी में नहीं जाऊंगा, बस इतना जान जाइए।
मतलब ये कंस कौन है आपके लिए?
आ, आप आप लोग पता कीजिए कि बिहार में कंस कौन है, बिहार के भोले भाले लोगों को जो है वो सजा कौन दे रहा है। श्री कृष्ण क्या करते थे? गैया का चारा का व्यवस्था करते थे। कंस क्या करता था? गैया का चारा खा जाता था, गाय का चारा खा जाता था। और श्री कृष्ण
नहीं, आपका इशारा तेजस्वी यादव पर तो नहीं है?
तो हम लोग श्री कृष्ण के वंशज हैं, हम लोग श्री कृष्ण के वंशज हैं, हम लोग श्री कृष्ण के रास्ते पे चलने वाले लोग हैं।
जी जी।
हम लोग जो है उनके दिखाए हुए रास्ते पे चलेंगे। हम लोग जो है बिहार के निर्दोष भोले भाले लोगों को जो है इंसाफ दिलाएंगे और जो कंस है उनका हक मारेगा।
हम्म हम्म। तो इशारों इशारों में कहीं ना कहीं आप तेजस्वी यादव पर तो ये बात नहीं कह रहे।
आपको पता है मैडम, इसीलिए आप ऐसा बोल रही हैं। आ, बस मैं इतना ही कहूंगा कि आप लोग अपने अंतरात्मा से पूछिए। अगर हम लोग बिहारी हैं, बिहार में पैदा होना ही एक बहुत बड़ा संघर्ष है और जब हम संघर्ष करके बिहार में पैदा हो गए हैं तो बिहार को बदलने की जिम्मेवारी सिर्फ manish kashyap के कंधे पे नहीं है, आपके भी कंधे पे है, हम सब के कंधे पे है। तो हम लोग जो है सही को सही कहना सीख लें और गलत को गलत उसके आंखों में आके डाल के कहना सीख लें।
बिहार को जिसने पिछले 33-34 साल से 35 साल से बर्बाद किया है, 1990 में बिहार की स्थिति क्या थी और 2023 में बिहार की स्थिति क्या है, उसका एक आकलन कर लिया जाए, पता चल जाएगा कि इन 33-34 साल में जब ग्लोबलाइजेशन हुआ, जब इंटरनेशनल कंपनियां भारत में आई तो बिहार में क्यों नहीं आए, बिहार में अपहरण क्यों एक, एक व्यवसाय बन गया, बिहार से पलायन क्यों एक व्यवसाय बन गया, इन सारे सवालों का जवाब आपको खुद मिल जाएगा।
हम्म हम्म।
और बिहार को किस कंस ने बर्बाद किया, इस सवाल का भी जवाब आपको मिल जाएगा।
हम्म हम्म।